How to explain the pay structure. जी हाँ फ्रेंड, पे स्ट्रक्चर को कैसे एक्सप्लेन करें, कैसे समझें, सो इसके रिगार्डिंग ऐश सर ने कई सारे पॉइंट बोले हैं। सो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं पॉइंट को और अच्छे से समझने वाले हैं, आसान शब्दों में समझने वाले हैं, ताकि आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके। I hope कि बहुत सारे फाउंडर्स को आ, समझ में आ गया होगा, इसकी मीनिंग पता होगी, लेकिन जिनको नहीं पता है उनको मैं और अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करने वाला हूँ। सबसे पहला वर्ड ऐश सर ने बोला था डायनेमिक। सो डायनेमिक का मतलब होता है गतिशील, परिवर्तनशील, ऊर्जावान और भी कई सारे मीनिंग हम निकाल सकते हैं। सो अगर आम लैंग्वेज में बात करें सो फुर्तीला। सो फुर्तीला वर्ड को अगर एक व्यक्ति के लिए यहाँ पर यूज़ करें सो कोई ऐसा व्यक्ति जो काम करने में बहुत ही फुर्तीला हो, तेज हो, गतिशील हो, परिवर्तनशील हो, मतलब काम को करता रह सकता है, यहाँ पे बिना थके हारे काम करता रहता है और काम करने के बाद हमेशा एनर्जेटिक रहता है। ऐसा नहीं कि वो काम करने के बाद थक गया है और वो हार गया उस काम से, राइट। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, वो उसके अंदर हमेशा ऊर्जा बनी रहती है और हमेशा वो एक एनर्जेटिक रहता है, हमेशा उसके अंदर ताकत बनी रहती है। तो एक व्यक्ति के लिए इस प्रकार का हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर पे स्ट्रक्चर की बात करें सो पे स्ट्रक्चर में गतिशील, परिवर्तनशील, मतलब हमारा जो पे स्ट्रक्चर है वो बहुत ही डायनेमिक होने वाला है और हमेशा ये बहुत ही तेज़ी से काम करने वाला है। परिवर्तनशील यानी कि इसमें अगर हम कुछ और भी सुधार करना चाहें, ऐड करना चाहें तो इसमें हम कर सकते हैं। और गतिशील का एग्जाम्पल और यहाँ पे दे सकते हैं कि हमेशा ये आ, मतलब बिना थके हारे, यानी कि ऐसा नहीं कि कोई आपका सेल जनरेट हुआ यहाँ पे तो सेल आपका जनरेट हुआ तो आपका जो पेमेंट है वो आपको एक वीक के बाद, एक महीने के बाद, एक साल के बाद, ऐसा नहीं है। इंस्टेंट आपको यहाँ पे कमीशन जनरेट करके देगा हमारा पे स्ट्रक्चर, राइट। यानी कि जैसे ये काम करता है, जैसे आपका सेल जनरेट होता है तो सारी चीज़ें इंस्टेंट आपको ये जनरेट करके देने वाला है। हर एक चीज़ आपको ईमेल, आपको मैसेज, आपका ये सेल जनरेट हुआ, आपका ये कमीशन इस पे ये आ गया, तो ये सारा चीज़ ये कैसे काम करने वाला है। सो बहुत ही डायनेमिक होने वाला है, बहुत ही गतिशील होने वाला है, बहुत ही परिवर्तनशील होने वाला है। सो नेक्स्ट पॉइंट ऐसा ने बोला था हाइब्रिड। हाइब्रिड को अगर हम आम लैंग्वेज में समझें सो हाइब्रिड का यहाँ पे गुरसमिंदर सर ने भी एक्सप्लेन किया था कि हाइब्रिड हमारा जो पे स्ट्रक्चर रहने वाला वो हाइब्रिड रहने वाला, यानी कि हमारे पास कई सारे पे स्ट्रक्चर रहेंगे। अगर पहला पे स्ट्रक्चर कोई कॉपी करने की कोशिश करता है मार्केट में या कोई भी नकल उतारने की कोशिश करता है तो हम दूसरे पे स्ट्रक्चर के जरिए हम यहाँ पे पेमेंट देना स्टार्ट कर देंगे, यानी कि हमें कोई भी कॉपी नहीं कर सकता है। सो इस प्रकार से हमारा ये पे स्ट्रक्चर हाइब्रिड तरीके से रहने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट ऐसा ने बोला था अनलिमिटेड।
सो अनलिमिटेड का मतलब होता है फ्रेंड यहाँ पे असीमित, जिसकी कोई लिमिट ना हो, राइट, जिसकी कोई लिमिट ना हो। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना हमें कितना पैसा आएगा। सो फ्रेंड onpassive में जो आपका पैसा या जो कुछ भी है अनलिमिटेड है, इसकी कोई लिमिट नहीं है। स्टार्टिंग आपकी जीरो से होती है, लेकिन वो कहाँ तक जाएगी, कहाँ तक जा सकती है, कोई लिमिट नहीं है, राइट। सो अगर यहाँ पे मनी की बात करें, सो बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझे कितना, कितना आएगा, तो यहाँ पे फिक्स्ड इनकम नहीं है फ्रेंड, यहाँ पे अनलिमिटेड है, फिक्स्ड नहीं है लेकिन अनलिमिटेड है। फिक्स्ड वो होता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं बोल दूं आपको कि आपको महीने में पचास हज़ार आएगा, सो आज भी आपको महीने में पचास हज़ार आएगा और आज के आने वाले पाँच साल बाद भी आपको पचास हज़ार आएगा। हो सकता है कुछ वहाँ पे इंक्रीज़ हो जाए, बट आने वाले साल में, आने वाले पाँच साल के बाद भी आपको पचास हज़ार ही आएगा। लेकिन अनलिमिटेड का मतलब होता है भले ही आज आपका जो, आ, जो पेमेंट है, जो आपका रेवेन्यू है, भले ही आपका ज़ीरो हो या हज़ार या दस हज़ार है, लेकिन आने वाले टाइम में अगर अनलिमिटेड की बात करें तो आने वाले टाइम में पाँच साल के बाद वो कुछ भी हो सकता है, जहाँ तक आप सोच भी नहीं सकते। सो अनलिमिटेड का मतलब स्टार्टिंग जीरो से होता है, लेकिन उसकी कोई लिमिट नहीं होती। जितना सेल्स जनरेट होता रहा, जितना सारी चीज़ें आपके वेबसाइट पे आपके लिए होती हैं, उसका जो कमीशन होता है, उसका जो रेवेन्यू होता है, वो सब आपका ही होता है। यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है कि आप एक लाख के बाद एक लाख दस हज़ार आप इसमें पे आउट नहीं ले सकते हो। आपका जितना भी रेवेन्यू जनरेट होगा वो सब आपका है, उसमें कोई भी लिमिट नहीं है फ्रेंड्स। I hope ये पॉइंट आप अच्छे से समझ पाए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट ऐसे ने बोला था स्केलेबल। स्केलेबल का मतलब होता है बढ़ाना। मतलब अगर कोई बिजनेस के रिगार्डिंग अगर यहाँ पे एग्जांपल दें, सो कोई ऐसा बिजनेस जिसको हम आगे चल के इम्प्रूव कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और उसको मतलब और बहुत सारी चीज़ें उसमें ऐड कर सकते हैं और फ्यूचर में ज़रूरत के अनुसार ज़रूरत पड़ने पर उसमें बहुत सारी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं, यानी कि स्केल कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। फ्यूचर में अगर हमारे पे स्ट्रक्चर की रिगार्डिंग ज़रूरत पड़ने पर ज़रूरत के अनुसार हम और भी चीज़ें उसमें ऐड कर सकते हैं और भी चीज़ों को इंक्रीज़ कर सकते हैं ताकि हमारा पे स्ट्रक्चर और भी अच्छा लगे, यानी कि उसको हम ज़रूरत पड़ने पर ऐड बढ़ा सकते हैं, उसमें इंक्रीज़ कर सकते हैं, उसमें इंप्रूवमेंट कर सकते हैं फ्रेंड। ओके, नेक्स्ट पॉइंट ऐसा ने बोला था लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म मतलब लंबे समय तक चलने वाला। ऐसा नहीं कि हमने बना दिया वो एक महीने चलेगा, दो महीने चलेगा, उसके बाद वो पे प्लान काम ही नहीं करेगा, पे स्ट्रक्चर काम ही नहीं करेगा, ऐसा नहीं है। लॉन्ग टर्म तक चलने वाला ये हमारा पे स्ट्रक्चर रहने वाला है, जिसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, जिसमें ज़रूरत पड़ने पर हम उसमें और भी चीज़ें ऐड करते रह सकते हैं। तो ऐसा हमारा पे स्ट्रक्चर होने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट ऐसा ने बोला था फंक्शनल, यानी कि कार्यात्मक, यानी कि हमारा जो पे स्ट्रक्चर रहेगा वो अच्छे तरीके से काम करेगा। ऐसा नहीं कि हमने पे स्ट्रक्चर बना दिया, पे प्लान बना दिया, बट वो काम ही नहीं कर रहा, वो किसी किसी के लिए काम करा, किसी के लिए काम ही नहीं करा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर हर किसी के लिए हमारा पे स्ट्रक्चर कार्य करने वाला है अच्छे तरीके से और इंस्टेंटली हर एक तरीके से, हर एक स्ट्रेटजी के अनुसार हमारा पे स्ट्रक्चर काम करने वाला है, फंक्शनल हमारा पे स्ट्रक्चर होने वाला है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट ऐसा ने बोला था सस्टेनेबल। सस्टेनेबल का मतलब होता है टिकाऊ। ऐसा नहीं कि हमने पे स्ट्रक्चर बना दिया और एक महीने चला, दो महीने चला, चार महीने चला, छः महीने चला, उसके बाद उसकी कहानी ख़त्म। बहुत लोग बोलते हैं ना कि आपका पे स्ट्रक्चर कब तक चलेगा, आपका पे प्लान कब तक चलेगा, राइट। तो हमारा पे स्ट्रक्चर सस्टेनेबल है, हमेशा टिकाऊ रहने वाला है, बहुत ही तेज़ रहने वाला, गतिशील रहने वाला है। इस प्रकार से ऐसा ने उसको डिज़ाइन किया है, इस प्रकार से उसकी स्ट्रैटेजी को डिज़ाइन किया है ताकि वो लंबे समय तक चले, टिकाऊ रहे और वो चलता रहे और आने वाले टाइम में फ्यूचर में ज़रूरत पड़ने पर ज़रूरत के अनुसार हम उसमें और भी चीज़ें इम्प्रूवमेंट करते रह सकते हैं। जब भी ज़रूरत पड़ेगी जो चीज़ की हम उसमें ऐड कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। तो हमारा जो पे स्ट्रक्चर है वो सस्टेनेबल है, यानी कि टिकाऊ रहने वाला है। और लास्ट में एक पॉइंट ऐसा ने बोला था, इट्स सिंपल, इट्स सिंपल, बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं है पे स्ट्रक्चर को समझना। और इसका और भी जो सारी चीज़ें हैं वो आपको रियल टाइम पे आ जाएंगी हम सभी के सामने। सो ये बहुत ही आसान रहने वाला है, बहुत ही इजी रहने वाला है। जब हमारे सामने आएगा तो बहुत ही अच्छे से हम लोग इसको समझ पाएंगे। सो पे स्ट्रक्चर के रिगार्डिंग ऐसा ने ये सारे पॉइंट बोले थे। आई होप मैंने आसान शब्दों में इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की और आप लोग समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।